हेलो, इस वीडियो में हम find and replace के बारे में जानेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे Home टैब पे क्लिक करेंगे, इसके बाद Editing Group में जाएंगे और यहाँ पे find एंड सेलेक्ट के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद find पे क्लिक करेंगे तो ये find डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे जो भी find करना है यहाँ से हम find कर सकते हैं। अगर यही find डायलॉग बॉक्स हमने कीबोर्ड की शॉर्टकट की से ओपन करना है तो हम कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल एफ प्रेस करने पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा find का। यहाँ पे हमने जो भी find करना है यहाँ से find कर सकते हैं। जैसे सपोज करो यहाँ पे हमने 98 find करना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे find what, यहाँ पे लिखेंगे 98। यहाँ पे हमने 98 लिखा। लिखने के बाद हम नेक्स्ट करेंगे, एक एक करके ढूंढना है तो हम find नेक्स्ट करेंगे। ये देखो find नेक्स्ट, तो ये देखो ये सेलेक्ट हो जाएगा कि 98 यहाँ पे इस सेल में हमने लिखा हुआ है। इसके बाद अगला 98 किस सेल में लिखा हुआ है, यहाँ पे find नेक्स्ट, ये देखो अगला यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद अगला ढूंढना है find नेक्स्ट, तो ये देखो अगला सेल यहाँ पे चला जाएगा कि 98 यहाँ पे लिखा हुआ है। इससे अगला कहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखो इससे अगला यहाँ पे लिखा हुआ, इससे अगला कौन सा है यहाँ पे, फिर ये रिपीट हो गया यहाँ पे आ गया। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जितने 98 हैं वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। अगर सारे ये इकट्ठे ढूंढने हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे find ऑल पे क्लिक करेंगे। तो find ऑल पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। इसको बड़ा करते हैं, ये ये सारे जहाँ जहाँ पे 98 लिखे हुए हैं, जैसे सी थ्री पे 98 लिखा हुआ है, डी फोर पे 98 लिखा हुआ है, डी सिक्स पे 98 और सी सेवन पे 98 लिखा हुआ है। जैसे हम सी कॉलम और सेवन रो पे जाना चाहते हैं, यहाँ पे 98 लिखा हुआ है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये सी और ये सेवन, यहाँ पे ये 98 लिखा हुआ है। इसके बाद डी सिक्स, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो डी और ये सिक्स रो यहाँ पे। तो इस तरह से हम यहाँ पे चाहे वो टेक्स्ट है चाहे वो नंबर है, इनको हम यहाँ पे find कर सकते हैं। इसके बाद हम दूसरे ऑप्शन को करेंगे, find एंड सेलेक्ट के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद replace यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो replace पे क्लिक करने के बाद ये replace डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम कीबोर्ड से replace डायलॉग बॉक्स ओपन करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, कंट्रोल प्लस एच प्रेस करेंगे कीबोर्ड से और ये देखो replace डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे जो है जो भी हम यहाँ पे replace करना चाहते हैं, चाहे वो नंबर है चाहे वो टेक्स्ट है, उसको हम यहाँ पे replace कर सकते हैं। सपोज करो हमने यहाँ पे Find बट यहाँ पे लिखेंगे, कुछ replace करेंगे यहाँ पे टेक्स्ट, जैसे अजय, ये फर्स्ट वाला, ये अजय नेम हमने replace करना है, ये तो ये हम यहाँ पे लिखेंगे find बट पे लिखेंगे अजय, अजय लिखा। अजय लिखने के बाद यहाँ पे replace विद यहाँ पे लिखेंगे रोहित। अगर हम ये अजय जहाँ पे लिखे हुए हैं इन सभी को हमने क्या करना है, replace करना है, एक एक करके replace करना है। तो हम यहाँ पे replace पे क्लिक करेंगे तो ये पहले वाला replace हो जाएगा। ये देखो replace पे क्लिक किया, ये अजय की जगह यहाँ पे रोहित आ गया। अब ऑटोमेटिक ही यहाँ पे चले जाएंगे इस सेल में, यह अजय यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको भी replace करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे replace, तो ये भी replace हो गया। इसके बाद ये देखो अगले सेल पे अपने आप ही ये चला गया यहाँ पे अजय पे। इसके बाद अगर सभी जहाँ जहाँ पे हमने अजय लिखा हुआ है वहाँ पे रोहित हो जाए तो हम ये replace ऑल पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे रोहित हो जाएगा। ये देखो replace आल, और आल पे क्लिक करने पे ये देखो all done, we made three replacements. इसके बाद ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद तो जहाँ जहाँ पे अजय लिखा था वहाँ पे रोहित हो जाएगा। ये देखो एक रोहित यहाँ पे आ गया, इसके बाद यहाँ पे आ गया, इसके बाद यहाँ पे आ गया, इसके बाद ये देखो यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से अगर हम अपने डेटा को replace करना चाहते हैं तो हम replace कमांड के ज़रिए डेटा को replace कर सकते हैं। तो इस video में हमने find and replace के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।